जय हिंद। चलिए हम लोग देखते हैं civil court convener centralise selection and appointment committee cum district and session जज पटना, जो कि आप सभी को पता है कि court reader cum deposition writer का जो है स्किल टेस्ट लिया गया था, typing test, उसका जो है रिजल्ट जारी कर दिया गया है, जो कि उसके जो है मार्क्स जोड़ते हुए यानी रिटन टेस्ट और typing test का मार्क्स जोड़कर जो है रिजल्ट दिया गया है कि किस आधार पर दिया गया है, कैसे दिया गया है, ये कोई मेथड नहीं समझ में आ रहा है। ये सबसे बड़ा धांधली इसमें हुआ है, सबसे बड़ा जो है इसमें आ, कुछ किया गया है गड़बड़ी, ठीक है। जो अभी जो है सत्रह कैंडिडेट का जो एडिशनल रिजल्ट दिया गया था उसमें भी बड़ा खेल हुआ है। वो किसका रिजल्ट है? वो सेटिंग वाला रिजल्ट हो सकता है, क्योंकि मेरे अनुसार लग रहा है। बताएंगे हम इस वीडियो में जो है कि किस तरह का लग रहा है कि वो सेटिंग किया गया है, और जो है शुरू से अंत तक आप लोग ज़रूर देखिएगा वीडियो को, ठीक है। अब यहाँ पे जो है यदि चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ जो है एक हज़ार एक सौ चौरानवे वैकेंसीज के लिए जो यहाँ पे आ, स्किल टेस्ट typing test का रिजल्ट दिया गया है, ठीक है। जो रिजल्ट सोलह दो यानी सोलह सौ दो रिजल्ट जो है दिया गया है। तो हम बात करेंगे कि रिजल्ट किस आधार पर दिया गया है और कैसे दिया गया है। हम इस वीडियो में यह भी बताएंगे कि आप लोग का जो जिनका क्वालिफाई हो गया है उनका Interview होना है, ठीक है। और Interview किस परिमंडल में किस आधार पर कैसे होगा, एक दिन में कितने परिमंडल को बुलाया जाएगा, ठीक है, और किस तारीख को किन का हो सकता है, हम इस आधार पर बताएंगे, ठीक है। आप लोग जरूर देखिएगा शुरू से अंत तक। तो हम सबसे पहले बात यहाँ पे करते हैं कि ये सबसे बड़ा इसमें घोटाला हुआ है, ठीक है। ये जो है अपने मन का जो भी मन वो कर दे रहे हैं, लेकिन बच्चे के जो है कैंडिडेट के हित में नहीं थोड़ा भी सोच रहे हैं। क्या किया गया है कि मान लीजिए यहाँ पे जो है आपने बताए थे कि नब्बे परसेंट एक्यूरेसी यदि है आपका तो सौ मार्क्स यानी पचास पचास फिफ्टी फिफ्टी हिंदी इंग्लिश मिलाकर सौ मार्क्स मिल जाएगा आपका, ठीक है। मिनिमम क्वालिफाई कर दे कर दिए थे। चलिए सही बात है। आपने जब नाइन्टी नाइन्टी करके यानी फिफ्टी फिफ्टी कर दिए, यानी हंड्रेड आपका यहाँ पे मार्क्स हो गया स्किल टेस्ट का, ठीक है। और आपने जो है जो एडिशनल रिजल्ट में बताए थे कि छत्तीस मार्क्स पर हम मिनिमम क्वालिफाई किए हैं, उसके आधार पर लगा है, ठीक है। तो आप किस आधार पर किए हैं, जब मान लीजिए क्योंकि नोटिफिकेशन में परसेंटेज वाइज कैटेगरी वाइज जो है पासिंग मार्क्स था, तो आप छत्तीस पे दिए होंगे, सबको मार्क्स दिए होंगे, पास किए होंगे, ठीक है। तो जब छत्तीस पे किए हैं तो आप यहाँ पे अगर जोड़ते हैं सौ प्लस एक सौ छत्तीस, सॉरी छत्तीस, तो ये कितने आएंगे, एक सौ छत्तीस। तो आपने जो जनरल में एक सौ बत्तीस दशमलव आठ छः किस आधार पर कटअप बनाए हैं, कटअप मार्क्स जो दिखाए हैं एक सौ बत्तीस दशमलव आठ छः किस आधार पर। और आप पता है, आप सभी को भी पता है कि नियमावली जो बिहार गजट जारी हुआ था, ठीक है, Civil Court का, उसमें बताया गया था कि Interview तीन गुना देना है, Interview के लिए तीन गुने कैंडिडेट को बुलाना है। तो जब आप यहाँ पे मार्क्स को कम करके कटअप बना सकते हैं, ठीक है, तो क्या कैंडिडेट का एरर को जो है कम करके आप नहीं रिजल्ट दे सकते हैं? यहाँ पे तो बड़ा खेल हो रहा है, क्योंकि आप देखिए यहाँ पे 478 कैंडिडेट को अगर दोगुना सीट को अगर दोगुना करते हैं आप लोग तो चौदह सौ चौंतीस जो है यहाँ पे कैंडिडेट क्वालिफाई हो जाएंगे, यानी यहाँ तीन गुना दिया गया है, ठीक। जब तीन गुना यहाँ दिया गया तो फिर ये कैटेगरी की सीट क्या गया? आप इसमें उनतीस पच्चीस चौरासी दिखाएं, कैटेगरी का सीट फिर कहाँ गया? तो इसमें भी तो तीन गुना आपको रिजल्ट देना होगा। हाँ, एक सौ उन्नीस है और यहाँ एक सौ तैंतालीस से दो सौ पंद्रह, या इसको तीन गुना आप रिजल्ट दीजिएगा तो फिर उनतीस पच्चीस किस आधार पर दिए हैं आप? यहाँ पे जब मार्क्स कम करके आप कटअप बना दिए, ठीक है, typing का सौ में सौ दे दिए, चलिए अच्छी बात है क्योंकि वो क्वालिफाई होंगे, तो फिर इसका मार्क्स कितना आधार पे है? यहाँ एक सौ सत्रह है, एक सौ बत्तीस है, एक सौ चौबीस है, आखिर किस आधार पे आपने मार्क्स बनाए हैं? सोलह सौ रिजल्ट दे दिए, हो गया। अब पता है कि टेक्निकल इशू था, typing में इशू था, आ, सिस्टम में इशू था, वहाँ पे जो भी सर्वर में इशू था, सिस्टम में सब कुछ इशू था, जो है वहाँ पे कोई भी सर्विलांस जो है क्लियर नहीं था सेंटर का, ऐसा ऐसा आप सेंटर दिए थे और आप यहाँ पे इशू खड़ा कर दिए, बच्चे के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। अरे दो साल तक वेट किए हैं और ये हो क्या रहा है, आप यहाँ पे गड़बड़ किए हैं। अरे आप जब यहाँ तीन गुना रिजल्ट दिए हैं और आप नंबर जब रिटन एग्जाम का मार्क्स कम कर सकते हैं तो फिर आप एक्यूरेसी कम नहीं कर सकते हैं। जब आपने बोले हैं दस परसेंट हम जो है एक्यूरेसी पर बुलाएंगे, तो आपने क्या किए यहाँ तो क्लियर करिए कि हाँ इस कैंडिडेट का इतना जो है एक्यूरेसी आया, इतना मार्क्स आ रहा है typing में। आप मार्क्स कम करके जब typing accuracy कम करके यहाँ पे तीन गुना सबको रिजल्ट देना चाहिए, सब पे यहाँ तीन गुना रिजल्ट देना चाहिए। जब आपको पता है कि बिहार गजट में जो है एक हज़ार एक सौ चौरानवे जो सीट था उसका तीन गुना आपको जो है क्या देना है, Interview के लिए देना है, तो फिर यहाँ पे आप सोलह एक हज़ार छः सौ दो फिर किस आधार पे आपने दिए हैं, ये तो आप स्पष्ट करिए। फिर नहीं तो बच्चे बहुत मतलब ये क्रोधित हैं, है ना, कुछ भी कर सकते हैं, तो थोड़ा सा इस पे ध्यान दीजिए। हर टाइम मतलब कुछ ना कुछ टांग लड़ाते रहें, कुछ ना कुछ टांग लड़ाते रहें, मतलब क्या चल रहा है? अरे कहीं ना कुछ समस्या, कहीं कुछ समस्या, तो हमको तो लग रहा है कि आप Interview में कोई ना कोई समस्या डालिएगा। जब यहाँ तक आप ऐसे करते आए तो Interview में समस्या डालिएगा। तो सभी मैं कैंडिडेट से कह रहा हूँ कि देखिए आप लोग जो है खड़ा होइए, आप लोग साथ आइए, नहीं तो फिर यही खेल जो है Interview में होगा, यही खेल Interview में होगा। किसी का दस मार्क्स में एक नंबर दिया जाएगा, किसी को जीरो दिया जाएगा, किसी का दो नंबर, ये दे देकर जो है फेल कर दिया जाएगा। ये उम्मीद है कि करेगा ही। अरे माननीय न्यायालय से भरोसा है, आप ही न्याय करने वाला, आप ही अन्याय कर रहे हैं बच्चे के साथ, तो फिर कहाँ जाएंगे बच्चे? मतलब सुप्रीम कोर्ट पहुंचे, कहाँ पहुंचे?
अरे आप यहाँ दिखा रहे हैं कि आप तीन गुने जो है चार सौ अठहत्तर कैंडिडेट में तीन गुना रिजल्ट जो है चौदह चौंतीस दे दिए हैं, तो फिर ये कैटेगरी कहाँ गया? उनतीस, मतलब एक सौ उन्नीस का जो है तिगुना उन्नीस उनतीस होता है, एक सौ तैंतालीस का तिगुना पच्चीस होता है, मतलब यही दिखा रहे हैं आप। ये क्या है यहाँ पे? मतलब जनरल में दिए हैं, ये सबको दिए हैं जनरल में, तो फिर जनरल में दिए हैं तो किस आधार पे दिए हैं? आपको पता है कि छत्तीस मार्क्स पासिंग मार्क है, क्वालिफाई मिनिमम रिटर्न की अगर बात करते हैं तो, तो जब ये छत्तीस है बत्तीस कर दिए तो फिर एक्यूरेसी जो दस परसेंट था उसको आप बीस परसेंट तीस परसेंट तो कर सकते थे ना, एवरेज देखकर। आपको पता है कि तीन गुना रिजल्ट देना है Interview के लिए, मेरिट देना है, तो फिर यहाँ पे गड़बड़ किए। अभी ये भी बिहार गजट में है कि बीस परसेंट जो है वेटिंग लिस्ट देना है, जो कि वन ईयर के लिए मान्य होगा। तो फिर यहाँ पे आखिर क्या गड़बड़ किए हैं आपने? तो ये सब गड़बड़ किए हैं। हम चलते हैं, आप लोग को ये भी दिखाते हैं कि जो सत्रह कैंडिडेट का एडिशनल रिजल्ट दिया गया था उसमें सबसे बड़ा खेल लग रहा है, हुआ है, लग रहा है। अब इस पे जो है नाले जांच करें, फिर तो बच्चे उग्र हो जाएंगे, बहुत परेशान है। उतने बच्चे को आपने रिजल्ट छांट कर इतने दिए हैं, आप मार्क्स कम कर सकते हैं तो फिर स्किल टेस्ट का एक्यूरेसी क्यों नहीं कम कर सकते हैं? पता है कि सिस्टम में गड़बड़ी था, जब आप जो है Stenographer को सुन लिए, आप उसका समस्या समझ लिए, उसका जो है आप जांच कर लिए कि हाँ गड़बड़ी था, तो फिर Reader के साथ क्या गड़बड़ी नहीं था, typing गड़बड़ी था, आप मनमानी कर रहे हैं, फिर बच्चे तो फिर दिक्कत करेंगे। तो ये आप जो है इतना रिजल्ट दिए हैं, हम चलते हैं उस बच्चे का जो है आप लोग को रिजल्ट दिखाते हैं, देखिए क्या हुआ है, कैसे रिजल्ट दिया गया है। चलिए आप लोग को हम दिखाते हैं। देखिए ये उन कैंडिडेट का है जो सत्रह जो है एडिशनल रिजल्ट दिए थे इन लोग, ठीक है, सत्रह दिए थे और यहाँ बताए थे ना कि छत्तीस मार्क्स इनका जो है क्वालिफाई आ रहा है मिनिमम, तो हम इनका जो है रिजल्ट दे रहे हैं। सत्रह कैंडिडेट का दे दिए, भाई कहाँ से उड़ कर आ गया बीच में? आप कैसे जांच किए फिर ओ एम आर कैसे डिस्क्रिप्टिव जांच किए? उस समय भी तो सोच सकते थे, क्या मतलब दिए थे नोटिफिकेशन में कि इंटर ये ओ एम आर का अलग मार्क्स होगा और ये डिस्क्रिप्टिव का अलग होगा, आप बताए थे, सब तो एक में मिक्स किए थे, तो फिर क्यों उस समय आप नहीं दिए रिजल्ट, बाद में रिजल्ट सत्रह दे रहे हैं, यानी खेल है इसमें। अब ये खेल नहीं है तो क्या है, आप सभी को हम दिखा रहे हैं, अभी आप लोग खुद देख सकते हैं। ये जो सीरियल नंबर एक कैंडिडेट का जो रोल नंबर है ना, सौ एक सौ इकतीस, ठीक है, और सेम जो है यही ये रिजल्ट एक नंबर में हुआ है स्किल टेस्ट में, सेम यहाँ दस नंबर पे हुआ है, मतलब इस पैरा में। अब मतलब सेम टू सेम कोड बना है इन्होंने कि, कि हाँ इसका रिजल्ट जो है और इसका रिजल्ट हमें देना है। चलिए यहाँ तक चलते हैं, हो सकता है ये क्वालिफाई कर लिए होंगे। टोटल जो है पाँच इन जो है पाँच सत्रह में समझिए पाँच स्किल टेस्ट क्वालिफाई कर लिए हैं। मे भी हो सकता है आप सिस्टम सही दिए होंगे, अब व्यवस्था सही किए होंगे, ठीक है, मे भी हो सकता है। चलिए वो भी ठीक है। अब ये तो है, ये कोई ज़रूरी थोड़ी है कि ये जो कैंडिडेट पास करेंगे यहाँ भी वही कैंडिडेट पास कर जाएंगे। चलिए हो सकता है। आगे हम दिखाते हैं। आप जो है तीन नंबर में देखिए सौ चार सौ चौबीस रोल नंबर, आप लोग सर्च करके देखिए, हम दिखा भी देंगे।
सौ चार सौ चौबीस, ये तीन नंबर है। यहाँ जस्ट आइए आप लोग बारह नंबर में देखिए, जस्ट बारह नंबर में बारह बासठ छियासी, बारह बासठ छियासी जो है ये रोल नंबर है। आप बताइए, यानी कोड लगाएं कि ये सामने इसका रिजल्ट देना है, इसका देना है। ये तो हमको लग रहा है खेल है, ये तो खेल है कि इसको इसको देना है और नाम के दे दिए हैं कि सत्रह कैंडिडेट हैं और उसमें सेटिंग हो सकता है, चार गो पाँच गो सेटिंग है, आपने रिजल्ट दे दिया पूरा सत्रह गो का। अब दूसरा चीज़ ये हो गया। अब एक जो है पाँच नंबर में यहाँ पे जो है एक और रिजल्ट दिए हैं ना, सत्रह नंबर पे दिए हैं, आ, कितना है तेरह पचास तिरपन, यानी इनका रोल नंबर है। यानी पांच कैंडिडेट सत्रह में निकाल सकते हैं। यानी आपको समझ में आ गया कि जब जो है आप जो है यहाँ पे स्किल टेस्ट के लिए सोलह दो दिए हैं रिजल्ट, यानी आठ हज़ार समथिंग कुछ कैंडिडेट थे, उसमें जब रिजल्ट आप इतनी दिए हैं, ठीक है, तो आपको समझ में आ रहा है कि स्किल टेस्ट जो है समस्या हुआ है बच्चे के साथ, कीबोर्ड में समस्या, सिस्टम में, सर्वर में, माउस में, जो भी कुछ है, टाइमिंग में, सर्वर स्लो, सिस्टम बंद ऑटोमेटिक, कीबोर्ड ना चेंज किया जा रहा था, तो मतलब ये सब समस्या था उस कैंडिडेट के साथ, लेकिन नहीं देखा गया। और ये जो है सत्रह कैंडिडेट को अच्छा से आप करा लिए, लग तो यही रहा है कि यह सेटिंग है, ये तो जांच करिए आप। मतलब इतना बड़ा खेल क्या चल रहा है बच्चे के साथ, फिर क्या होगा। तो सभी बच्चे से अनुरोध कर रहा हूं कि आप लोग साथ आइए, यही खेल Interview में जरूर होगा, आज ही वीडियो में बता रहे हैं। तो ये जो है बड़ा खेल होने वाला है, तो आप लोग चलिए, ये तो क्लियर हो गया। आप लोग रिजल्ट जो है रोल नंबर बता दिए, आप लोग रिजल्ट सर्च करके देख सकते हैं, ठीक है, या अगर हम दिखाना चाहते हैं तो भी दिखा देंगे, लेकिन अगर टाइम वीडियो में ज़्यादा खींचेगा तो हम ये सोच रहे हैं कि आप लोग को जो है आप लोग खुद देख लीजिए। हम रोल नंबर बता देते हैं। पहला हम बताएं हैं कि एक नंबर, और यहाँ से तीन नंबर, और यहाँ से दस नंबर और बारह नंबर सीरियल, और इसके बाद जो लास्ट सीरियल है सत्रह नंबर। ये लग रहा है कि कोड बनाए हैं कि हाँ इसके उसके रिजल्ट हमें देना है स्किल टेस्ट में। मतलब क्या चल रहा है समझ में नहीं आ रहा है, बच्चे को परेशान किया जा रहा है। ये आए आप लोग ये क्या मतलब कर रहे हैं, समझ में नहीं। अरे आप ही न्याय करने वाला, फिर ये बच्चे को क्यों परेशान कर रहे हैं? फिर बच्चे मतलब कहाँ जाए? फिर आपके पास आए, गेट पे धरना दें, रोड पे उतर जाए, यही सोच रहे हैं। बच्चे उग्र हैं, इतना मतलब मैसेज कमेंट आ रहा है, तो हम लोग समस्या समझ रहे हैं, ठीक है, कितना बच्चे परेशान हैं ये आप लोग तो देख नहीं रहे हैं। अरे कोई समस्या होता है तो उसको निदान किया जाता है। पता है कि सिस्टम में गड़बड़ी था, हर कुछ जो है हर जगह सही नहीं मिला था, अलग-अलग लैब में अलग-अलग प्रॉब्लम था, आप उसको संज्ञान में लेते, देखते, उसके बाद रिजल्ट जारी करते। या आपके पास रिजल्ट गया है तो टाइपिंग का मैटर गया है सबमिट होकर, तो आपको पता है कि यहीं गड़बड़ हुआ है, तभी तो ऐसे कैंडिडेट छंटे हैं। आप एक्यूरेसी को कम करके रिजल्ट दे देते।
चलिए, तो ये था। आप लोग क्या सोच रहे हैं इस पे आप लोग कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा क्या करना चाहिए, ठीक है। ये आप लोग ज़रूर समझिए कि आप लोग का जो है जिनका क्वालिफाई भी हुआ है उनको बहुत बहुत बधाई, लेकिन आप सभी को भी खड़ा होना होगा क्योंकि Interview में भी बहुत खेल होगा। अभी फाइनल मेरिट है डीवी के साथ, ठीक है, तो अभी बहुत बड़ा खेल हो सकता है, इसलिए आप लोग जो है, जो है खड़ा होइए आप लोग, ठीक है, इसके लिए आवाज़ उठाइए, फिर नहीं तो फिर दिक्कत होगा। यहीं अगर आवाज़ सेंटर पे जिस तरह Stenographer वाले ने उठाए थे सेंटर पे समस्या को लेकर सिस्टम को, सर्वर को, वहीं अगर Reader में वहीं पे सेंटर पे उठाए रहते सवाल तो ऐसा नहीं न बताता, इनको सुनना पड़ता, लेकिन थोड़ा लापरवाही जरूर हुआ। तो अभी भी कम से कम आप लोग समझ जाइए, ठीक है। तो ये हो गया। अब हम चलते हैं, बाकी तो ये समस्या है, आप लोग कमेंट करके बताइए, ठीक है, इन लोग सुन रहे हैं कि नहीं सुन रहे हैं, क्या चल रहा है समझ में नहीं आ रहा है। और Stenographer का जो है एडिशनल RESULT के बारे में जो है आ, आज हम कल तक वीडियोस का दे देंगे। एडिशनल RESULT का सूचना है कि आने वाला है, आ, इसका हम सूचना दे देंगे, आएगा जैसे ही उसका सूचना तो हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। दूसरा चीज़ Skill Test जो है आठ या दस को होने की उम्मीद है जून में, Stenographer का Re Skill Test. चलिए एडिशनल RESULT Stenographer का भी देना चाहिए। देख रहे हैं कि जब इतने सीट में 1600 आप RESULT इतना दिए हैं Skill Test क्वालिफाई करके, ठीक है, तो मतलब स्टेनो में 3000, अरे उसको भी क्वालिफाई करिए, स्टेनो, स्टेनो टेस्ट है, बहुत कुछ है, फाइव परसेंट एरर भी है, आप उस पर भी संज्ञान लीजिए। फाइव परसेंट जब नहीं होंगे कैंडिडेट, पहले एडिशनल RESULT दे दीजिए, उतना को बुलाइए, एडिशनल RESULT जितना देना है दीजिए, उसके बाद जो है कम कर, जब इसमें मार्क्स कम कर सकते हैं तो स्टेनो में कम नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल कम कर सकते हैं, कम करिए। और कम करने के बाद जो है आप जो है Skill Test के लिए बुलाइए, उसमें यदि कैंडिडेट पाँच परसेंट क्वालिफाई नहीं होते हैं तो बीस परसेंट करिए, पंद्रह परसेंट करिए, दस परसेंट करिए एरर, ऐसे करना होगा। आप सीट खाली रखना चाहते हैं, दिखा तो ये रहा है, तो फिर ऐसा नहीं करना है। दूसरा चीज़, चलिए ये चीज़ है समस्या, आप लोग जो है इससे बहुत काफ़ी झेल रहे हैं, आप लोग कमेंट करके हमें बताइएगा, ठीक है। हम लोग चलते हैं जिनका कैंडिडेट का क्वालिफाई हो चुका है, ठीक है, RESULT, उनका Interview जो है किस माध्यम से कैसे होगा हम इस वीडियो में ज़रूर बताते हैं। चलिए देखते हैं। यहाँ पे स्पष्ट लिखा हुआ है, इनके बिहार गजट है जो जारी हुआ था नियमावली, ठीक है, यहाँ पे स्पष्ट लिखा है कि लिखित जांच एवं दक्षता जांच के आधार पर मेधा सूची तैयार की जाएगी एवं तदनुसार प्रत्याशियों को यहाँ पे को यथासंभव वन थर्ड यानी वन रेशियो तीन के अनु पालन में साक्षात्कार हेतु बुलाया जाएगा। क्लियर लिखा हुआ है। तो फिर जब आप मार्क्स कम ही कर रहे हैं तो आप एक्यूरेसी को भी कर करके कम बुलाइए और Stenographer को भी नंबर कम करके आप स्किल के लिए बुलाइए, ऐसे करना होगा। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं Interview पे, जो है Interview में क्या कैसे पूछा जाएगा, ठीक है, पूछा नहीं जाएगा, मतलब कि उनका जो है रीजन वाइज क्षेत्र वाइज जो है इनका स्किल टेस्ट यानी Interview के लिए बुलाया जा रहा है। आप सभी को पता है कि फाइव टेस्ट जो है टोटल होने वाला है। तो यहाँ पे ये लग रहा है कि पटना प्रमंडल में जितने भी डिस्ट्रिक्ट है ना, जिला, ये जिले जो हैं एक दिन में यानी पाँच या छः जिले हैं, तो जिस जहाँ जैसा संख्या होगा, ठीक है, तो पटना मतलब ज़्यादा होगा तो एक दिन उन लोग बुला देंगे, ठीक है, पूरे दिन का मैं ध्यान रखिएगा, पटना की बात कर रहे हैं। पटना अगर क्षेत्र में पाँच दिन चलेगा Interview तो पटना का ज़्यादा संख्या होगा कैंडिडेट का, तो पटना में एक दिन में बुला लेंगे वो। दूसरा अगर नालंदा का ज़्यादा होंगे तो नालंदा में बुला लेंगे। उसके बाद रोहतास के ज़्यादा होंगे तो रोहतास के एक दिन में बुला लेंगे। अगर मान लीजिए भोजपुर बक्सर का कम होंगे तो एक दिन में बुला लेंगे। तो यानी इसमें से जो है पाँच दिन एक एक करके बुला लेंगे, ठीक है। जिसमें ज़्यादा संख्या होगा तो एक दिन बुलाएंगे, कम होगा तो दो दिन का मिलाकर दो डिस्ट्रिक्ट को एक दिन में बुला लेंगे। उसी प्रकार यहाँ अलग अलग है, ठीक है। तो सभी रीजन में जो है इस तरह का Interview होगा, ठीक है। तो एडमिट कार्ड आप सभी को पता है कि 22 तारीख को है ना, 22 मई को Interview का एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। जैसे ही आएगा आप लोग को इन्फॉर्म कर दूंगा, ठीक है। तो इस माध्यम से जो है Interview होगा। Interview की तैयारी कैसे करें, ठीक है, यदि आप लोग को चाहता है चाहते हैं तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए हमें। तो वीडियो कैसा लगा, ठीक है, आप लोग जो है हमें ज़रूर बताइए। उम्मीद है कि आप लोग को समझ में आया होगा। और ये जो है बार बार ये जो समस्या डाल रहे हैं, हो सकता है Interview में ये जो है समस्या आए, तो आप लोग ज़रूर खड़ा होइए, ठीक है। क्या करना होगा हम लोग ज़रूर सपोर्ट कर रहे हैं। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा मेल करिए, ठीक है, लेटर भेजिए समस्या को लेकर, सुनेंगे तो अच्छी बात है। तो इसी तरह का वीडियो आप लोग देखते रहिए, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा, ठीक है। आप लोग के हित में ये लड़ा जा रहा है। और जो है जिस तरह का लड़ा गया, जो है देख रहे हैं कि आप लोग का Stenographer का कैंसिल हुआ, ठीक है। बहुत सारे हम भी वीडियो बनाए थे, आप लोग प्लेलिस्ट में भी जाकर देख सकते हैं वीडियो में। तो इसी तरह का, ठीक है, बाकी कोई दिक्कत है आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए। ये जो गड़बड़ किया है मतलब इतना गुस्सा आ रहा है, ऐसा नहीं करना चाहिए। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।